नमस्कार दोस्तों, लोटस आयरुवेदा इंडिया में आप सभी का स्वागत है। पूरुषों के लिए बहुत उपयोगी माना जाता है। सबसे पहले देखते हैं, पूरुषों के लिए कद्दू के बीच के फायदे। कद्दू के बीच को पोशक तत्वों का पावर हाउस माना जाता है। नर्ट्स की तरह इसके बीच भी तमाम पोशक तत्वों से भरपूर होते हैं। कद्दू के बीच में ओमेगा 6 फेट्टी असेड, सहित प्रोटिन और असंत्रुक्त वसा प्रचुर मात्रा में मोजुद होते हैं। इसे रोजना डाइट में शामिल करने से अनेकों फाइदे मिलते हैं। कद्दू के बीच में आयन, आयन, कैल्शियम, B2, फोलेट और बिटा कैरोटिन जैसे पोशक तत्व भी बरपूर मात्रा में पाये जाते हैं। जिसका सेवन शरीर में हार्ट को हिल्दी रखने, कोलेस्टरल के स्तर को बनाए रखने में बहुत उपयोगी माना जाता है। कद्दू के बीच को आप डाइबिटिस की समस्या में इस्तेमल कर सकते हैं और इसके अनेकों फाइदे मिलते हैं। पूरुषों में प्रोस्टेट कैंसर की समस्या से बचाव में फाइदे मन। इन बीजों के सेवन शरील में रखत और उर्जा के स्तर के निर्मान में मदद करता है। कद्दू के बीच में मौजुद गुन पूरुषों में एनरजी लेवल को बढ़ाने का काम करते हैं। हार्ट को हेल्दी रखने में फाइदे मन। सीता फल या कद्दू के बीज में वसा, फाइबर और एंटियोक्सिडन्ट होता है जो आपके दिल को स्वस्त रखने में मदद करते हैं। इसके बीजों में मोनोसैचुरेटेड़ फैट्टी असीड पाया जाता है, जो खरब कोलेस्टरल को कम करने में मदद करता है। साथ ही अच्छे कोलेस्टरल को बढ़ाता है, इसमें मैगनेशियम भी काफी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो दिल को सक्रिय रखने में मददगार होता है, हार्ट को हेल्दी रखने के लिए आप नियमी त्रूप से इसका सेवन कर सकते हैं, डाइबिटिस में फायदे का सेवन करते हैं, तो आपको डाइबिटिस होने की संभावना बहुत कम होती है, पूरुषों में डाइबिटिस की समस्या तेजी से बढ़ रही है, इस समस्या के खत्रे को कम करने के लिए आप रोजाना इसका सेवन कर सकते हैं, शुकराणों को बढ़ाने में उपयोगी, पूरुषों में शुक्रानों को बढ़ाने के लिए कद्दू के बीज का सेवन भूत उपयोगी है। कद्दू के बीज में सेहत के लिए फायदे मन, ओमेगा 6, फेट्टी असीड, सहीत प्रोटीन और असंत्रुप्त वसा जैसे पोशक तक्वं मौजुद होते हैं। दोस्तों अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना और देखते रहिए लोटस अईरवेदा इंडिया।